जैहिंद वंदे मात्रम प्यारे साथियों आचुके हैं एक और जबरदस्त नहीं भरती के साथ कौन सी भरती है दोस्तों आपके लिए यह साथियों Insurance Company Limited भरती दोहजार चोबिस जी हाँ साथियों Insurance Company में भरती निकली है जिसकी संपोन जानकारी हम आपको देंगे जानकारी आपको बताएंगे एक दम आसान और सरल भासा में इसको समझने वाले हैं तो आभी तक आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो फटा फट से आप चैनल से जुड़ जाएए यहाँ पे आपको दिखरा होगा ओम भी रोजगार आपी का चैनल है दोस्त यह काड़ी पट्टी में सब्सक्राइब लिक रखा है न इसको दबादो इसको दबादोगे तो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा आप हम से जुड़ जाओगे हम आप से जुड़ जाएंगे आओ फटाफट से इसकी सारी जानकारी हम देख लेते हैं ओरियन्टल इन्सूरेंस कमपनि लिमिटेड भरती दोहजार चोबीस इन्सूरेंस कमपनि लिमिटेड भरती है 100 पद हैं दोस्तों इसमें बिल्कुल सो पदों पर ये भरती है आल इंडिया के महिला और पुरुष इसमें आवेदन कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों जिसकी योग्यता है वो इसमें फोरम भर सकता है आल इंडिया का कोई भी कंडिडेट है वो फोरम भर पाएगा फोरम कब से शुरू है 21 मार करना है मित्र के दुआरा एग्जाम डेट भी जारू हो चुगे है माई जून दो हजार चोबिस में तुम्हारा परिक्ष्या होगी ये सरकारी नोकरी है समझ रहे हुना सरकारी नोकरी है एग्जाम होगा इसमें भाया सारी चीजे बताने वाले हैं उससे पहले हम आपको य पातरी नहीं है तो तो देखो फटा फट से इसके ये चीजी देख लेते हैं सबसे पहले तो आपको ये बता दूँ कोई भी भाई बहन दसवी और बारवी पास है उसके काम की यहां पर कोई भी भरती नहीं है दोस्तों बिलकुल केवल दसवी बारवी पास वालों के लिए यहां पर बिल्कुल भी भरती नहीं है BSC वाड़ों के लिए है B.com वाड़ों के लिए है उनके लिए है साथियों दसवी बारवी पास के लिए यहां पर कोई भी वेकंसी नहीं है आप वीडियो छोड़ कर जा सकते हैं और अपना कीमती समय बचा सकते हैं ठीक है दोस्तों अब जो भाई बेन B.com वगएरा कर रखे हैं B.sc वगएरा कर रखे हैं M.sc वगएरा कर रखे हैं B.b.tech कर रखे हैं MB.bs कर रखे हैं उनके लिए यहां पर भरती है साथियों कोई वकालत की डिगरी ले रखा है तो उसके लिए भी यहां पर भरती है आप इसमें आवेदन कर पाओगे कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों ठीक है अब आजाओ शुरू करते हैं फटा फट पता चल गया होगा किन किन के लिए भरती है अब आप आराम से चेक करते हैं पूरी जानकारी एज की बात करां तो 21 से 30 साल कोई भी 18 साल का 19 साल का और 20 साल का कंडिडेट इसमें फ़ोरम नहीं भर पाएगा क्योंकि इस नातक करेगा तब तक उसकी 20 साल से उपर होई जाएगी बिल्कुल 21 से 30 साल की एज चूट भी है SCST को 5 साल की चूटे OBC को 3 साल की चूटे दिव्यांग भाई बहनों को 10 साल की चूटे सर्टिपिकेट होड़ना से ये दिव्यांग का ठीक है यानि कि SCST वाले 35 साल के भी हैं तो फोरम भर देंगे OBC वाले 33 साल के भी हैं तो फोरम भर देंगे फोरम फीच क्या रहेगी फोरम फीच तो सब जनरल OBC और EWS के 1000 रुपय लग रहे हैं साथियों 1000 रुपय लगेंगा पूरम पट थारा देख लो अब थारे जचा है तो देख बर देओ नहीं जचा है तो टाल करो वही 20-20 पदा आपके बाटे आएंगे ये पदे हैं ठीक है SCST और दिव्यांग भाई बैनों के लिए 500 रुपय फोरम फीच रखे गई है जो भी SCST का कंडिडेट है या कोई दिव्यांग भाई बैन है कोई भी वो 500 रुपय ही देंगे फोरम फीच चाहियन कैसे होगा एक्जाम प्री और मैंस दो एक्जाम होंगे दोस्तों पहले ही बता रहा हूँ दो एक्जाम होंगे फिर इंटर्व्यू होगा फिर डोकॉमेंट्स और फिर मेरिट लिष्ट जारी होगी प्री का एक्जाम मैं जून 2024 में आपका ले लिया जाएगा मैं जून में आपका अब बात करते हैं पदों की पद नाम योगता वेतन वेतन सभी में 50,000 पलस मिलेगा सातियों आपको जितने भी ये पद हैं इन्हें सभी 50,000 से भी पलस आपको वेतन मिलने वाला है ठीक है, अकाउंट्स, अकाउंट्स के 20 पद हैं दोस्तों बीकोम होनी चाहिए, 60% होनी चाहिए बीकोम में और SCST वाडों के लिए 55% होनी चाहिए तो यह आप इसमें आवेतन कर पाओगे क्योंकि अकाउंट्स में तो भाया बीकोम चाहिए ठीक है और वो भी 60% है, जनरल ओबी CWS की और SCST की 55% बढ़ी हो तो फोरम भर सकते हो, अगर MBA Finance से आपने कर रखी है तो भी आप इसमें फोरम लगा सकते हो ठीक है सब, अब Engineering इसके 15 पद है और Engineering IT, Intelligence वाडों के इसके 20 पद है तो इसमें क्या है B, B Tech या M, M, Tech वो 60% और 55% SCST की, तो आप इसमें आवेतन कर पाओगे अगला है ये, एक्यूच रियल, इसमें 5 पद हैं सातियों B, SC, M, SC, Math Science वाले हैं, 60% हैं, तो भर सकते हो B, SC है, आपके पास Math Science है, तो भी आप इसमें आवेतन कर पाओगे M, SC वगरा है, आवेतन कर पाओगे, 60% होनी चाहिए SCST की 55%, ठीक है अगला है Medical, Medical में भी 20 पद हैं, डोक्टर के MBBS मांगी गई है, डिगरी MBBS की डिगरी है, तो आप डोक्टर में, Medical में आप फोरम लगा सकते हो Legal, इसमें भी 20 पद हैं, वकालत की डिगरी होनी चाहिए आपके पास, इसनातक इनलाव वकालत की अपने डिगरी ले रखी है तो आप वो ही 60%, General OBCWS और SCST की 55%, यदी है तो आप इसमें आवराम से आवेदन कर पाओगे अनिता भीया फोरम नहीं भर पाओगे अगर ये डिगरी आपके पास नहीं है तो ठीक है, ये थी इस भरतिक की संपूर्ण जानकरी, पूरी की पूरी चीजे मैंने बता दी है, एक्जाम दो होंगे प्री और मैंस, ठीक, आल इंडिया के महिला पुरूसिस में आवेदन कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, रही बात नोटिपिकेशन, की नोटिपिकेशन आपको मिलेगा ओमवीर रोजगार के टेलिग्राम पर डाल दिया गया है, आप आराम से चेक कर सकते हैं और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है कोई भी संका है, तो आप कमेंट कर दीजिएगा हम आपका जवाब दे देंगे दोस्तों और अगर डायरेक्ट आप हमसे संपर्क करना साथे हैं, कॉन्टेक्ट करना साथे हैं तो ओमवीर रोजगार के इनिश्टाग्राम को फोलो कर लीजिए, इनिश्टाग्राम के माध्यम से आप हमसे बात कर सकते हैं या फिर message के थुरू भी आप direct message के थुरू हम आपसे बात कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, ठीक है, ये थी इस भरती की संपून जानकारी, जो मैंने आपको अच्छे से clear से समझा दी है, अगर वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चै फिर मिलूँगा एक और जबरदस्त ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी प्यारे साथियों को, जैहिन जै भारत! की सबस्थे और भी मुनें जैप जैता है, तो ब치 जैघारे साथियों को, तो स्क्री भारे साथियों उत्त दिव siis स wात। है, प्यूठा है, प्यूदार वीडियों वी राओत है, तो कि मैंने जैए प्यवी improve, which is LORD आई है, जैए, बते दो कि कर दोते हैं, एते हैं। हädते हैं